Hello students we are going to take the next numerical solutions on De Broglie wavelength इसमें किसी में हमने energy निकालना है किसी में momentum निकालना है किसी में wavelength निकालना है सो इस problem में हम देखिए कि इसमें हमें क्या निकालना है काल्कुले दी अनर्जी और मोमेंटम आप फोटन आप वेवलेंग जिक्स 66 hundred angstrom degree angstrom दिया है एंग्स्तॉम यहां पर energy और momentum हमने निकालना है फोटन जिसका wavelength दिया है 6600 angstrom तो planks constant अलीज दिया है उसका वैल्यू तो यहां पर हमें energy निकालना है और फोटन momentum up the photon निकालना है weilings आप दिए पोटन दिया है 66 100 एंक्स्ट्राम थो उसको में में चैंज किया है वाइन्क्स्ट्राम बराबर हो तो 10 is one minus 10 meter तो इसको में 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 चैंज किया तो calculation of energy के लिए हमें कपता है ए बराबर है एच इंु न्यू यह फार्मला लगाएंगे वह बराबर है एच इंटु सी बटैलेंडा न्यू ब्रपर तविलाुस्टी बटैले यह इस में हम वैल्यों पूट आप करेंगे हेज का वैली हमने है एक विलासिफ लाइट है थी इंटो टैंस पर एट और लेमडा का वैली ऑपर दिया है वह विए निम्रकर प्रव्लम में 66 इंटो 10-10 meter बन गया है तो after calculation इसको calculation करने के बाइद जो energy of the photon that is given by यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह बने का 3 into 10 minus 26 divided by 10 to 7 यह हैं थोड़ा सा calculation करने के बाइद यह बन गया यह बन गया energy of the photon का value निकला 3 into 10 to minus 19 joules so this is on we will continue अब हम the calculation of the momentum हम निकालना है है तो momentum के लिए momentum फोटन हमें पता है that is यह नोवाई पी इसको लाइच बड़ा लेमडा क्योंकि लेमडा बराबर होता है एच बड़ा पी और जब हमने पी निकलना है तो यह बनेगा सब्सक्राइब जबाइच बड़ा यह ने इसको अबनेगा प्र आफर कल्कूलेशन जो है जो यह बने पी इन प्र वारबार वन बार टैनों सब्सक्राइब निस प्र नटेंस इसाइट और यह कालकूलेशन फूर्दर करने के बाइद के पाद यह मोमेंटर्म आफ दे so we will take another numerical solution that is this is unsolved on page number 88 of the pdf notes calculate the frequency of photon यहां पर हमने frequency of the photon ने कालना है energy दिया है energy of photon दिया 7.5 electron volt वो प्लांग स्कांट का वाली भी दिया है गो यह बराबर 7.5 electron volt वो बराबर 1.7.5 into 1 electron volt बराबर होता है 1.6 10 is for minus 19 joules so frequency हमने निकालना है photon का तो यहां पर frequency हमने पता है यह बराबर है h into new और new बराबर है e beta h तो यहां पर value put up करेंगे तो यह फर्दर बनेगा इसमें बनेगा value put up करने के बाएद हमने frequency of the photon निकले गए बराबर 7.5 into 1.6 into 10 minus 19 यह हो गया यह होगे e का value energy का value say 6.5 into 10 1.6 into 10th power minus 19 divided by Planck's constant बराबर 6.6 into 10th power minus 34 इसको calculation करने के बाएद जो frequency of the proton है वो निकले का बराब 1.8 into 10th power 15 hertz similarly we will take another numerical solution एक चोटा सा numerical solution on unsolved on page 87 of pdf notes so what is debrogly wavelength of the following यहां पर हमने तीन cases है a, b और c इसमें हमने debrogly wavelength निकलना है सब में अब पहला case है ability of mass यहां पर mass दिया है ट्राइलिंग दिया है तो इसके लिए हमने debrogly wavelength निकलनी है यह बनेगा first a part के लिए lambda बराबर h by p h a planks constant और p momentum बराबर बराबने m into v mass into velocity अब planks constant जो है उसका value दिया है उसका value अलड़ी constant है और यह mass बराबर है 0.40 kg bullet का और इसका velocity बराबर है 1.0 into यह kilometer है तो इसको meter में change करने के लिए इसको 10 per minus 3, 10 per 3 multiply करेंगे क्योंकि kilometer बराबर है thousand meter तो इसको हमने एक kilometer को हमने बनाया meters में बन गया 1 into 10 per 3 है तो यह calculation करने के बाइद इसका जो mass bullet का जो mass है जो उसका mass और सीपी विला से दिया हुआ है तो हमने निकालना था इसका wavelength वो निकला 1.66 into 10 per minus 64 meter इसी तरह second case हम ले लेंगे बाल आफ मास 0.06 kg मुहिंगे at a speed of 1.0 meter per second अब हमने mass of the ball निकालना है एक बाल का डिबरोली विला निकालना है बाल के लिए जिसका mass इतना दिया है और speed इतना दिया है तो यहां पर यहां पर भी हम लगाएंगे लेंडा बराबर 0.60 kg into velocity बराबर 1 meter per second तो बनेगे बान वही इसका जो डिबरोली विलेंग्स थे आफ्टर काल्कुलेशन निकला 1.1 into 10 to minus 32 meter और अब हम सी पार निकालेंगे डिबरोली विलेंग्स तो आफ डस पारिकल अब डस पारिकल है जिसका mass है 1.0 into 10 to minus 10 kg और moving with the velocity of 2.2 meter per second go यहां पर mass भी दिया है और यहां पर velocity भी दिया है तो इसके लिए डिबरोली विलेंग्स कहने के लिए का लेंगा लेंडा इसकाल एच बटा mv वी वो बराबर है प्लंक्स का वैली दिया है और mass of the dust particle बराबर है 1.0 into 10 to minus 9 into velocity or speed of the dust particle that is 2.2